कैसे सूखे और पीले मटर देखते देखते हरे हो जाए तस्वीरें आपको चुका देंगी तस्वीरें गवा है परवल जिसे की लोग बड़े शौक से खाते हैं परवल की हकीकत जो आज आज आप हम आपको दिखाने वाले हैं वो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि अपने घर आप परवल लाएं कि ना लाएं और तर्बूज का एक ऐसा सच जो शायद आपको तर्बूज से नफरत कर दे और सब्जियों के बाद हम आपको दिखाते हैं फलों की हकीकत सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे तर्बूज की लाली का राज सड़कों के किनारे या मंडी में बिकने वाला हर तर्बूज आखिर लाली क्यों दिखता है कभी आपने सवाल के बारे में गौर किया है सोचा है उसकी मिठास चीनी की तरह ही क्यों होती है और आप भी इस हकीकत को अपनी आखों से देखे लाल तर्बूज को उसकी मिठास का जो काला सच आप देख सकते हैं तर्बूज में चीनी के घोल का इंजेक्शन लगाया जाता है उसमें रंग मिला जाता आटिफिशल कलर ये तर्बूज की मिठास बढ़ाने के साथ साथ उसे लाल बना देगा ये आटिफिशल कलर एरो थ्री सिन भी होता है इससे इंजेक्शन के जरीए तर्बूज में इंजेक्ट कर दिया जाता है और फिर तर्बूज एकदम लाल दिखाई देने लिए ये कलर ये कैमिकल सेहत के लिए इतना खतरनाक है कि डॉक्टर्स बताते हैं इससे कैंसर होने क खतरा है और अब जूस की हकीकत भी आप जान लीजिए जो सुनकर आप फिर से ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि जूस क्या पीकर वाकर ही आपकी सेहत बनेगी फल का जूस जो है दिक सिर्फ दिखावे के लिए होता है चुपे कैमरे में अनार के जूस की हकीकत सामने आ गई है अनार का जूस लाल दिखे इसके लिए इसमें रंग मिलाया जाता है और ये इंडिया टीवी के कैमरे ने कैद किया जूस पीने वालों की नजर बचा कर अनार में सिंथेटिक कलर डाला जाता है और एक बार फिर आपको याद दिला दें जिस कलर से कपड़े और का आगर लाल किया जाते हैं उसी रंग का इस्तेमाल आपको लाल अनार का जूस देने में किया जाता है शुपर हुए कैमरे ने जो सच कैद किया आप देख सकते हैं सामने से आपको दिखाई नहीं देगा आपको लाज जूस आता दिखाई देगा लेकिन उसके पीछे का सच देखकर आप हैरत में पर जाए और अब बात करते हैं मौसमी के जूस की जो अमूमन डॉक्टर्स कहते हैं कि बिमार होने पर दिया जाता है लेकिन उसकी हकीकत और भी चोकाने वाली है इंडिया टीवी के रिपोर्टर्स ने जो देखा उसे देखकर आप भी हैरत में बढ़ जाएंगे जिन फलों से जूस निकाला जाता है उसमें पहले ही सैक्रीन और चीनी का घोल भड़ दिया जाता है मौसमीों को रंग रसबरा बनाया जाता है इंजेक्शन के जरिए सैक्रीन की घोलिया आप देख सकते हैं डाली जा रही हैं पानी में मौसमी को छेद करके इसमें भिगो के रख दिया जाता है जिससे मौसमी भरी-भरी लगती है और मीठी लगती है और जो कमी पेशी रह जाती है उसे बड़े-बड़े इंजेक्शन के जरिये मौसमी में सेक्रीन से भरा रस भर दिया जाता है और इन मौसमियों से खूब मीठा जूस निकलता है आप जूस समझ के पीते हैं लेकिन वो होता है चीनी मिला पानी फलो की और सब्जियों की हकीकत आपने देखी मेडिकल एक्सपर्ट का कहना है कि सब्जियों को जिस रंग में रंगा जाता है जिन केमिकल्स को अनार तर्बूज में भरा जाता है वो सिहत के लिए बेहत खतरनाक है कि जिस भी किसी नैच्रल चीज में कोई भी कैमिकल डाला जाता है वो सभाविक है कि वो सिहत के लिए अच्छा नहीं है कि कोई भी chemical हो इन में से बहुत सी तरह की चीज़ें को देखा गया है कि ये श्री में long term में collect होकर toxicity कर सकते हैं और श्री के बन-बन अंगों को damage कर सकते हैं और इनको low grade carcinogen भी कहा जाता है कि जिसे ये predispose करते हैं कि किसी cancerous की चीज़ों के होने के लिए फलो और सबजियों के हकीकत आपने देखी हमें आरा मकसद आपको डराना नहीं अलर्ट करना है क्योंकि अलर्ट रहकर आप ऐसी खतनाख सबजियों से बच सकते हैं हमेशा नैश्रल दिखने वाली fresh सबजियां खरीदें कभी चमकने वाली या बहुत ज्यादा हरी दिखने वाली सबजियां ना खरीदें और अगर खरीदें भी तो उनको एक बरी potassium permanent के पानी में जरूर डिबोके रखी अगर उसमें रंग लगा हो तो निकल जाएगा और जो बाकी चीजें हैं वो भी थोड़ी हट जाएगे हम यह नहीं कहेंगे कि आप पूरी तरह से इस खत्रे से बच सकते हैं लेकिन खत्रा आप 60% कम कर सकते हैं हारी दिखने वाली सबजी अमुमन हम लोग खरीदना चाहते हैं तर्बूद भी हम वही खरीदना चाहते हैं जो लाल होता है कर दो कर दो कर दो दो